बबेरु ब्लॉग के ग्राम पंचायत अन्वान की गौशाला का हाल बेहाल है मुख मंत्री योगी अतनाज जी महराज के सपनों को जार-जार कर रहे है ग्राम प्रधानों सच्च वृतिक रोशन सब्सक्राइसन भी इसमें एकदम मौन है हमारे सरकार से विलम रिद्वेदर है कि गौवंच के हित्व में सरकार अपना कोई उच्छे दिवम का ठोड़ कदम उठाए तब ही गौवंच तरक्षित रह सकेंगे जी नियूज इंडिया मायतिवारी बांदा अधित कूल जल्याओ कराएं अधित कूल जल्याओ कराएं कि आगा मोई मपोन आगा किया नाम है आपको संदीप अच्छा संदीप नहीं कितनी सल्री मिलती है आपकी छेहजार शेहजार ये जो दो गाई बीमार पड़ी है इनको आप डाक्टर को कब से फोन ने किया है हम चार-पान दिन पहले आए थे दो बार भी आए हैं अच्छा एक हपता पहले आए थे तो बिल्लवला लगा गये हैं तो जब आंक्टर गायाट बीमार पड़ी है तो आज आपने पोन किया डाक्टर को आज कल में किया नहीं प्रदान जी को बताया नहीं सच्छु साहब को प्रदान का नाम क्या है बिर बहादूर पटेल यहां जो गौसाल आये हैं इसके जानवर यह खुलावं पड़ते हैं यहां का क्या नाम है बढ़ादूर बिर बहादूर सिंग पठेल इसके बाद सचु को नहीं यहां का रितिक रोशन है तो क्या खुला फ्हकवाता है जानवरी यह तभी नहीं गड्दा करवाएं लाओ कि अधिना प्छले साल कड्डे करवाएं थे यह तो कि नहीं कोई कड्डे नहीं कोई कड्डा नहीं तो बताए और यहां का जो system है जानौरों का घृष खिलाए हो कब नहीं खिलाए को तो यहां कि लाटे हैं कि तीन-चार दिन पहले खिला हैं और इसके बाद पीना खरी पीना खरी भी देते हैं एक लिए लिए देते हैं यहां पर फाटक में यहां पर पैरा पड़ा है ना पैरा है कटिया है वो पड़ी है यहां नहीं तो सरकारी भावन है नगोसके अंदर ही है करता है हम लोग करते हैं और अकेले सिंगल हो क्या वो बाहर है ऑगर सिंगल देश्मण लें छीज़ा तक हो जाते हैं रहता की जो है प्यों है यह रोड की किनारे टो हो खुला में ना प्रदादर बहादूर के खुला में जानुर फेकते हो फेकते हो फेकते अनुद डाइब गडवाएं जाते हैं गडवाएं जाते हैं तो